Hello friends, welcome to S A classes. Friends, मैं आज आप लोगों को Payment of bonus act के बारे में बताऊंगी। फ्रेंड्स, ये एक्ट नाइनटीन सिक्सटी फाइव में आया था। इस एक्ट को आने के पीछे का ऑब्जेक्ट ये था कि हमारे लेबर और मैनेजमेंट के बीच में पीस और हारमोनी बनी रहे। कंपनीज ने डिसाइड किया कि अगर हम लोग लेबर को bonus देते हैं, मतलब कुछ एक्स्ट्रा पैसा देते हैं, तो वो लोग भी खुश रहेंगे एंड वो लोग खुश रहेंगे तो काम अच्छा करेंगे एंड मैनेजमेंट और उन उन दोनों में पीस और हारमोनी बनी रहेगी। फ्रेंड्स, इसीलिए ये एक्ट आया था। फ्रेंड्स, देखते हैं ये ये एक्ट कहाँ कहाँ एप्लीकेबल है। एवरी फैक्ट्री में ये एक्ट एप्लीकेबल होता है। हर इस्टेब्लिशमेंट जहाँ पे ट्वेंटी से ज़्यादा वर्कर्स काम करते हैं किसी भी दिन, वहाँ पे payment of bonus act applicable होता है। ओके एंड फ्रेंड्स, इसमें एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ट्वेंटी यहाँ पे कंपलसरी है कि ट्वेंटी होना ही चाहिए, लेकिन ट्वेंटी से कम होने पे भी ये एक्ट एप्लीकेबल हो सकता है अगर अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट चाहे तो। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट अगर टू मंथ्स का नोटिफिकेशन ऑफिशियल गैजेट में देता है तो ऐसा इस्टेब्लिशमेंट जहाँ पे ट्वेंटी से कम वर्कर है वहाँ भी Payment of bonus act आ सकता है। लेकिन फ्रेंड्स, ट्वेंटी से कम चलेगा पर टेन से कम नहीं होना चाहिए। ओके, और सबसे इम्पोर्टेंट बात इस एक्ट की ये है कि ये एक्ट एक बार अगर शुरू हो जाता है किसी भी इस्टेब्लिशमेंट में तो चाहे वहाँ पे ट्वेंटी से कितने ही वर्कर कम हो जाए, वन ही वर्कर क्यों ना हो जाए, ये एक्ट एप्लीकेबल रहेगा। अब फ्रेंड्स देखते हैं ये एक्ट कहाँ कहाँ एप्लीकेबल नहीं होता है। तो employees of L I C, U T I, R B I, NABARD, I D B I, N H B, SIDBI, I F C I, S F C, State Financial Corporation, ये सब जगह पे ये एक्ट एप्लीकेबल नहीं होता है। फिर seaman, dock workers, C G S D department मतलब central government and state government के डिपार्टमेंट में, फिर किसी भी तरह की welfare society like hospitals, universities, chamber of commerce, okay, इन सब में ये एक्ट एप्लीकेबल नहीं होता है। एंड अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट चाहे तो वो किसी भी इस्टेब्लिशमेंट को एग्जेम्प्ट कर सकता है, ला भी सकता है। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने यहाँ पे देखा कि payment of bonus act related कोई भी अगर इम्पॉर्टेंट डिसीजन हो रहा है तो वो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट ही ले रहा है। फ्रेंड्स, अब देखते हैं कुछ डिफिनीशन है इंपॉर्टेंट लाइक एलोकेबल सरप्लस, कितना सरप्लस हम लोग बांटते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर कंपनी रहती है अदर देन बैंकिंग कंपनी तो वो अपने सरप्लस का सिक्सटी सेवन परसेंट, ओके, जो अकाउंटिंग ईयर में सरप्लस उसे आता है, अकाउंटिंग ईयर का मतलब first April to thirty first March, उसमें जो भी सरप्लस आता है उसका sixty seven percent and other cases में सिक्सटी परसेंट, ओके, मतलब और भी कोई कंपनी होती है तो वो सिक्सटी परसेंट, ओके, जो उसका भी अकाउंटिंग ईयर में जो सरप्लस होता है उसका सिक्सटी परसेंट। तो फ्रेंड्स, एम्प्लॉय कौन होता है? कोई भी पर्सन जो अदर देन अप्रेंटिस हो और वो सैलरी उठाता हो not more than ten thousand, मतलब उसकी सैलरी दस हज़ार से कम हो और वो पिछले ईयर में तीस दिन तक काम किया हो, तो इसे हम एम्प्लॉयज़ मानेंगे और उसे bonus act में लेंगे। फिर फ्रेंड्स सैलरी और वेजेस क्या होता है। फ्रेंड्स एम्प्लॉय में ये देख लेना टेन थाउजेंड, ओके, ये क्वेश्चन में आता है, टेन थाउजेंड होना चाहिए उसका सैलरी, टेन थाउजेंड से कम, टेन थाउजेंड से ज़्यादा होने पर वो इस एक्ट से निकल जाता है एंड मिनिमम थर्टी डेज उसने काम किया हो। तो सैलरी क्या होता है, all remuneration expressed in money, कोई भी रेम्यूनरेशन जो है मनी के रूप में एक्सप्रेस्ड हुई हो, और ये इंक्लूड करता है डी ए और फूड। और एक्सक्लूड क्या क्या करता है, allowance, bonus, commission, gratuity, P F, travelling, over time, retirement benefit, फिर रिट्रेंचमेंट। फ्रेंड्स ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सैलरी एंड वेजेस में पूछा ही जाता है, ठीक है, इसलिए मैंने ये लिख दिया है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बार ये पूछा जाता है कि क्या क्या इंक्लूडेड है एंड क्या क्या एक्सक्लूडेड है। ओके, तो आप लोगों ने देखा ऑल रेम्यूनरेशन जो भी मनी के रूप में है वो सब इंक्लूडेड है, जिसमें D A and food allowance भी इंक्लूडेड है एंड एक्सक्लूडेड ये सब है। डिस्क्वालिफिकेशन फॉर bonus, क्या क्या ऐसा काम होगा जो कोई भी इंसान जो है वो बोनस से डिस्क्वालीफाइड हो जाएगा। तो employee is disqualified if he done fraud, उसने कुछ फ्रॉड किया हो, वायोलेंट बिहेवियर किया हो, थेफ्ट कर लिया हो, चोरी कर लिया हो, मिस अप्रोप्रिएशन और सेबोटेज ऑफ प्रॉपर्टी, मतलब जो भी उसका एस्टेब्लिशमेंट है उसके प्रॉपर्टी को उसने नुकसान पहुंचाया हो। ओके, तो Payment of bonus act में फिर वो नहीं आएगा। फ्रेंड्स फिर है maximum bonus. Okay, maximum bonus जो है वो किसी भी एम्प्लॉयज़ को उसके सैलरी या वेजेस का ट्वेंटी परसेंट मिलेगा, ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा बोनस नहीं होना चाहिए। ओके, तो फ्रेंड्स ये था पार्ट वन, मैं पार्ट टू आप लोगों को दूंगी। फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं, मैं ये नोट्स सब दो तीन बुक्स फॉलो करती हूँ ताकि आप लोगों को मैं हर तरह का इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो भी आप लोगों को एग्जाम में हेल्प करे, आपकी लाइफ में हेल्प करे, मैं सारा इन्फॉर्मेशन इसमें डालती हूँ दो तीन तरह के बुक्स को फॉलो करके। ओके फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे बताना एंड अच्छा लगा तो please like, comment and subscribe करना। Thank you.